गणपति बप्पा मोरिया, जय माता दी। सिंह राशि वालों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, मतलब दिल से रो रहे हैं, जैसे आपको कोई दुख है, ठीक है, और उसको आप किसी से शेयर नहीं कर पा रहे हैं। मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है, मैंने जैसे ही कहा है शेयर नहीं कर पा रहे हैं। आपके पास एक मार्गदर्शन आने वाला है, आपके पास कोई ऐसे पर्सन आने वाले हैं जिनसे आप अपनी बातों को बहुत ही प्रेम से, बहुत ही अच्छे से, जो चीज़ें आपने शेयर नहीं किया है वो सारी चीज़ें आप उनसे कर सकते हैं, वो आपके सोल कनेक्शन में हो सकते हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है श्रीमद् भगवद गीता के ग्यारहवें अध्याय का आप पठन करें या श्रवण करें। आप पूरे अध्याय को आप पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके लिए स्टक मुझे स्टार्टिंग में ही लगा कि आप में से कुछ लोग किसी ऐसे स्थिति में स्टक हैं जिससे आप बाहर निकलना चाहते हैं, लेकिन आप चाह कर भी बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। ये आपके पर्सनल लाइफ में भी हो सकता है, या आपके प्रोफेशनल लाइफ में भी हो सकता है, या आपके फाइनेंस लाइफ में भी हो सकता है। और आप में से कुछ लोग स्पिरिचुअल जर्नी के सेकेंड अवेकनिंग से आप गुजर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि पेशेंस कहीं ना कहीं आपके लिए एक हीलिंग आ रहा है। आप में से कुछ लोग ऑलरेडी हीलर हो सकते हैं या आप अपनी हीलिंग करवा सकते हैं। आपके फाइनेंस, आप, मुझे ऐसा भी लग रहा है आप लोगों के लिए कि मनी से जुड़ा हुआ कुछ ऐसी दिक्कत है, सेक्रल चक्रा, मूलाधार चक्रा यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है, तो आप बहुत ज़्यादा यहाँ पर मुझे सात नंबर नज़र आ रहा है। तो आप में से कुछ लोग स्पिरिचुअल जर्नी में बहुत लंबे समय से हैं, लेकिन आप, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्यों आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। यहाँ पर मुझे स्टक जो एनर्जी है इसी वजह से यहाँ पर मुझे रिसीव हो रही थी। आप अपने फाइनेंस को जितना ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करते हैं उतना ही ज़्यादा, मतलब जैसे कहते हैं ना कि खर्च ज़्यादा हो रहा है अर्निंग, तो यहाँ पर ये भी सिचुएशन मुझे नज़र आ रहा है। फरवरी के मंथ में आप में से कुछ लोग कहीं पर यात्रा कर सकते हैं या आप किसी ऐसे स्पिरिचुअल पर्सन से मिल सकते हैं जिनसे आपको गाइड और मार्गदर्शन प्राप्त होगा। और ये जो मार्गदर्शन है आपके लिए मई और जून के मंथ में एक न्यू बिगनिंग लेकर आएगा, आपके पर्सनल लाइफ में भी, आपके प्रोफेशनल लाइफ में भी। मुझे सबसे ज़्यादा आपके SPRITUAL GROWTH यहाँ पर नज़र आ रहा है। जिन राशियों के बारे में मुझे जो ज़्यादा नज़र आ रहा है मैं वही बता रही हूँ। अक्टूबर के मंथ तक आपके लाइफ में जो भी स्टक सिचुएशन है उससे आप बहुत हद तक दूर हो जाएंगे, बहुत हद तक आप हट जाएंगे जब आप इन पर्सन से मिलेंगे। ये आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत समय होगा, ये आपके लिए एक बहुत ही पॉजिटिव पर्सन है और ये आपके गुरु इष्ट देव जी की कृपा है। ये आपके लिए एक मेंटोर भी हो सकते हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों को मेंटोर मिलेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा आपके लिए बहुत अच्छा सोचेंगे, बहुत पॉजिटिव सोच आपके अंदर। देखिए मेंटोर सबके लिए अच्छे ही सोचते हैं, लेकिन आपके मन में वो पॉजिटिव एनर्जी वो कहीं ना कहीं आपके मन में क्रिएट होगा। वो आपको बड़ी, अ, ए, वो उनके आने के बाद आपके लाइफ में आपके मन की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी।
एक साइकिल समाप्त होने वाला है आपके लाइफ में, जो भी कार्मिक स्टक सिचुएशन है वो आपके लाइफ में फरवरी मार्च तक समाप्त हो जाएगा। जैसे कि हम फरवरी में देख रहे थे, आप जब यात्रा में जाएंगे या जब आप इन पर्सन से मिलेंगे, ऐसा लग रहा है कि आपको कहीं पर कुछ एडजस्ट करने की आवश्यकता पड़ेगी। आप कहीं पर एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन ये जो एडजस्टमेंट है कुछ समय का रहेगा। मुझे ऐसा भी लग रहा है आप में से कुछ लोग कहीं पर जॉब करते हैं, जॉब के साथ आप कुछ और भी कार्य कर सकते हैं। ये जो स्थिति बनेगी यह पूर्णिमा और अमावस्या के समय में आपकी स्थिति बनेगी, तो आपके लिए मार्गदर्शन है, आप, आप कंटिन्यू मेडिटेशन कीजिए। आप जितना ज़्यादा मेडिटेशन करेंगे आपके लाइफ में पॉजिटिव एनर्जी की एंट्री उतनी जल्दी होगी आपके लाइफ में, ठीक है। आपके प्रोफेशनल लाइफ में एक, एक न्यू बिगनिंग, एक आप जैसे कि हम कहते हैं ना पौधे के लिए हम बीज डालते हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपने एफर्ट को जारी रखिए। एक हाई प्रिस्टस किसी ऐसे, आ, किसी ऐसे पर्सन का साथ जैसे कि यहाँ पर आ रहा है आपके लाइफ में ग्रोथ आपको आगे बढ़ाने के लिए, इस तरीके से आप बहुत धीरे धीरे चल रहे हैं, आप दौड़ नहीं पा रहे हैं, चल नहीं पा रहे हैं। यहाँ पर मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है स्टक की वजह से, कहीं ना कहीं डीमोटिवेट भी हैं आप, तो मोटिवेशन भी आपको प्राप्त होगा। ये महिला भी हो सकती हैं, अगर ये पुरुष है तो इनके अंदर फेमिनाइन एनर्जी बहुत ज़्यादा होगी और ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव, हम कहते हैं ना कि ये नेक इंसान है बहुत ज़्यादा, मतलब ये डिवाइन जी के बहुत ज़्यादा क्लोज हैं, चूजन वन आप कह सकते हैं इनको, जो कुछ चूजन वन जिनको परमात्मा जी ने बहुत ही अच्छे से चूज़ किया है, वैसे ही कोई पर्सन से आपकी मुलाकात या बात हो सकती है, उनसे आपको मार्गदर्शन प्राप्त होंगे। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है आप में से कुछ लोग अपने आप पर भी, आप कुछ ऐसी स्टक सिचुएशन हुई है कि आप अपने आप पर भी भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। इनसे मिलने के बाद आप पूरी तरीके से डिवाइन जी की शरण में रहेंगे और उसके बाद आप खुद पर भरोसा करना सीखेंगे, आपको मोटिवेशन प्राप्त होगा। इन पर्सन से मिलने के बाद आप एक लंबी छलांग लगा सकते हैं। मुझे यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी आ रही है। हम डिवाइन गाइडेंस लेंगे आपके लिए। आप जिन भी डिवाइन जी को मानते हैं आप बिल्कुल प्रणाम कर सकते हैं। देखिए मेडिटेशन आपके लिए आ रहा है, जस्टिस आपके लिए आ रहा है, फेयरनेस, आप फेयर रहिए, आप हमेशा सच्चाई के साथ चलिए, हमेशा ऑनेस्टी में रहिए, हमेशा ईमानदारी के साथ कार्य कीजिए, सबको करना चाहिए, लेकिन आपके लिए मुझे बहुत ज़्यादा ये नज़र आ रहा है। उसके बाद आपके लाइफ में एक विपुलता, एक सरप्राइज गिफ्ट आपको प्राप्त हो सकता है और ये सरप्राइज गिफ्ट आपके लव वन से, आपके सोलमेट से आपको मिल सकता है। ये जो सरप्राइज गिफ्ट है ये डिवाइन जी की ब्लेसिंग आपके लिए है। जैसे कि हमने कहा कि आपको एक मेंटोर मिलने वाले हैं और उसके बाद आप अपने जितनी भी आ, मतलब चीज़ें हैं जो आपने पकड़ कर रखी है, जो अपने माइंड में, जो अपने थॉट में, उन सारी चीज़ों को आप रिलीज़ कर देंगे और आप एक खुशनुमा इंसान आप फिर से बन जाएंगे, जैसे आप बचपन में थे वैसे ही आपका जो इनर चाइल्ड है यहाँ पर वो भी हील होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। आपको मेडिटेशन जरूर करना चाहिए, आपके लिए मुझे ये उपाय नजर आ रहा है। अगर आप मैरिड हैं, अगर आपके मैरिड लाइफ में कुछ दिक्कत है तो आप गुरुवार के दिन श्री लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर जाइए या आप अपने घर में भी कमल का जो पुष्प है वो आप अर्पण कीजिए। अगर आपको कमल का पुष्प नहीं मिलता है तो आप मानसिक रूप से भी अर्पण कर सकते हैं, मैंने ये कई बार बताया है। तो उम्मीद है आप लोगों को मार्गदर्शन प्राप्त हुआ हो। मार्गदर्शन प्राप्त हुआ हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Take care.